हेलो इस वीडियो में हम व्यू टैम में बिंडो गुरूप के अंदर फ्रीजब पैंड फंक्शन के बारे में डिटेल में जानेंगे तो फ्रीज पैंड फंक्शन का काम क्या होता है इसको हम पहले समते हैं अगर हम ये चाते हैं कि कोई row या कोई column fix हो जाए और जो हमारा बाकी data है जब हम उसको आगे पिछे scroll करें तो वे row और column एक ही जगा fix रहे तो इसके लिए हम freeze pans function का use करते हैं तो अब हम इसके बारे में detail में जानेंगे view tab में freeze pan तो freeze क्या होता है suppose करो ये हमारे पास data है और हमारे पास बहुत सा data है अगर हम ये चाते हैं कि जब हम इस data को scroll करें तो ये वाला ये देखो protect group public block ये वाला जो data है ये hide now तो ये यहाँ पे freeze रहे ये जो row है यहाँ पे freeze रहे तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे click करेंगे ये देखो second row यहाँ पे click किया click करने के बाद यहाँ पे freeze pan यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे दिया गया है फ्रीज टॉप रो यहां पे क्लिक करेंगी यह देखो फ्रीज टॉप रो पे क्लिक करने के बाद अब क्या होगा जब हम इसको स्क्रोल करेंगे यह देखो स्क्रोल कर रहे है तो उपर वाली यह जो रो है यह देखो इसको हमने फ्रीज कर दिया है तो यहां पे यह नहीं जा यह यह देखो इसको scroll किया यह बापीस आ रहा है इसको scroll किया यह जा रहा है तो इस हिसाब से हम row को freeze कर सकते हैं इसके बाद अगर हम यह जो उपर वाली freeze की हुई है अगर हम इसको हटाने जाते हैं तो फिर हम यहां पे click करेंगे second row पे और यहां पे click करने के बाद यहां पे ज जो हो जाएगा ये देखो ये स्क्रोल कर रहे है ये भी जा रही है फरस्ट वाली रो तो इस हिसाब से हम इसको अनफ्रीज भी कर सकते हैं इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो कॉलम है ये देखो एक कॉलम जिसमें सीरिय नंबर ये लिखा हुआ है अगर हम इसको फ् में दिये गया है freeze first column यहाँ पे click करेंगे यहाँ पे click करने के बाद यह देखो यह जो column है यह freeze हो गया है अगर हम यह data आगे ले जाएंगे जैसे यह देखो यह आगे ले जाएंगे तो यह freeze है यह यहाँ पे freeze हो गया है यह ने जाएगा यह देखो इसको data को पीछे ला रहे है यह देखो यह first वाला column जो है यहां पे freeze हो गया है इसके बाद अगर हम यह जाते हैं unfreeze करना है तो बैसे ही हम यहां पे click करेंगे यहां पे click करने के बाद अगर column को unfreeze करना है तो फिर हम यहां पे freeze pan पे जाएंगे और यहां पे first वाला option unfreeze pan यहां पे क्लिक करेंगे तो यह unfreeze हो गया है यह देखो जैसे ही हम यहां पे इसको आगे ले जाएंगे यह देखो यह भी जा रहा है यह यहां पे unfreeze हो गया है बापिस लाएंगे यह देखो बापिस आ रहा है इसके बाद अगर हम यह यह तो हो गया है first row और first column इसको freeze करना ह अगर हम यह चाहते हैं कि यह भी चाहिए हमें first row और यह second row यह भी चाहिए तो हम इन दोनों को freeze करेंगे तो इसके लिए यहां पे third row इसके उपर click करेंगे यहां पे click किया हमें दो उपर वाली यह freeze चाहिए तो यहां पे click किया यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे जाएंगे unfreeze pan यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे freeze pan यह first वाला जो है यहाँ पे क्लिक करेंगे इसके बाद क्या होगा यह जो दो उपर वाली row है यहाँ पे freeze हो गई है यह देखो करके दिखते हैं यहाँ पे इसको scroll करते ह यह लेको ऊपर स्क्रोल किया तो यह उपर वाली दो रो यहां पर फ्रीज हो गई है इसके बाद इसको अनफ्रीज करना है तो फिर वैसे ही करना है हमने यहां पर रो थार्ड यहां पर क्लिक किया इसके बाद फ्रीज पैन अनफ्रीज पैन यहां पर क्लिक किया यह लेको freeze हो गी है, अगर हम यह चाहते हैं कि यह जो Serial No.4 इस उपर वाला यह जितना भी है यह freeze हो जाए तो हम यहां पर jemand Serial No.4 यह दिया हुआ है, यह 4 पे click करेंगे, 4 पे click करने के बाद तो हम क्ये करेंगे यहां पर freeze pan पे cotton पे click करने के बाद यहां पर ये first वाले option के उपर click करेंगे ये देखो यहां पे click किया तो ये देखो यहां पे ये row first वाली, ये second row ये third row, ये four row, ये five तो ये जो है ये freeze हो जुकी है, इसके नीचे जो है ये unfreeze है ये देखो इसको जब हम scroll करेंगे तो ये उपर वाले freeze रहेंगी ये देखो, row को scroll कर रहे हैं तो ये उपर नीचे जा रही है लेकिन ये उपर वाले जितनी भी row है ये freeze हो जुकी है, तो इस तरह से हम जितनी भी चाहें row को freeze कर सकते हैं, इसके बाद ये जो उपर वाले row है, इसको हमने freeze किया हुआ है, इसको unfreeze करेंगे तो बैसे ही यहाँ पे series number 4, यहाँ पे क्लिक करेंगे इसके बाद freeze pan यहाँ पे जाएंगे और इसको unfreeze pan यहाँ पे क्लिक करेंगे, तो ये देखो ये सारा data यहाँ पे unfreeze हो चुका है ये देखो, ये data उपर नीचे जा रहा है सारा तो इस तरह से हम इसको unfreeze कर सकते हैं तो इस वीडियो में हमने freeze pan के बारे में detail में जाना अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो please subscribe my channel धन्यवाद